हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, NEET 2024 का जो सिलेबस रिड्यूस हुआ है उससे क्या इम्पैक्ट रहेगा और कौन सा चैप्टर कितनी weightage अब रखता है, कितने क्वेश्चन किस चैप्टर से आने की संभावनाएँ हैं और आज तक पीछे जो है किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। साथ में NEET 2024 क्या Twice a year conduct करवाया जा सकता है, कितनी पॉसिबिलिटी है दोस्तों, क्योंकि जो मीटिंग्स चल रही है उसके अंदर क्या कुछ बातचीत वहाँ पर हो रही है उसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। साथ में दोस्तों जो नीट एग्ज़ाम की टोटल सीट्स है वो इंक्रीज होकर के वन लाख तक पहुँच गई है। करीबन करीबन नब्बे हज़ार थी लास्ट ईयर, जो दस हज़ार का इंक्रीमेंट हो चुका है, जिसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही सीटें इंक्रीज हुई हैं। टोटल गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट मिलाकर के एक लाख प्लस सीटें आपकी टोटल हो चुकी है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कौन सा चैप्टर कितनी weightage रखता है, उसके बाद बात करेंगे और जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले दोस्तों ये जो चैप्टर्स आप देख रहे हैं 29 चैप्टर्स, ये आपका जो है पहले सिलेबस हुआ करता था और अभी जो है आप ये वाला जो देख रहे हैं हाइड्रोजन से लेकर के स्टेट्स ऑफ मैटर, ये वाला अभी जो सिलेबस है आपका ये हटा लिया गया है। जो करीबन करीबन मैं गिनूँ तो यहाँ पर नाइन क्वेश्चन जो है यहाँ से पूछे जाते थे, एवरेज मैं बात कर रहा हूँ यहाँ से दोस्तों। तो ये जो टॉपिक्स हैं, ये चैप्टर्स हैं, ये आपके हटा लिए गए हैं नए सिलेबस के अंदर दोस्तों। उसके बाद ये जो आपका सिलेबस देख रहे हो इसके अंदर कुछ कुछ जो है weightage बढ़ जाएगी, जैसे classification of element and periodicity in property, यहाँ पर जो है कुछ weightage इंक्रीज हो जाएगी। कोऑर्डिनेशन वाला कंपाउंड जो है यहाँ पर भी कुछ हो जाएगा। रेडॉक्स रिएक्शन एंड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री यहाँ पर भी जो है दोस्तों weightage इंक्रीज हो जाएगी। तो क्या कुछ दोस्तों एवरेज रहता है देखिएगा। Some basic concept of chemistry यहाँ से दो क्वेश्चन लगभग पूछे जाते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ एटम यहाँ से भी दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Classification of element and periodicity in properties यहाँ से तीन question. Chemical bonding and molecular structure यहाँ से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। ये 2006 से लेकर के 2023 तक का आंकड़ा ये है दोस्तों, उसका एनालिसिस ये किया हुआ है। बात करें थर्मोडायनेमिक्स की तो यहाँ से भी दो क्वेश्चन, इक्विलिब्रियम से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रिडॉक्स रिएक्शन एंड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री यहाँ से भी तीन क्वेश्चन दोस्तों। सॉल्यूशन से दो, केमिकल काइनेटिक्स से दो, some basic principle of organic chemistry दो, यहाँ से दोस्तों ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे aldehyde, ketone and carboxylic acid की बात करूँ तो दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अमाइन से भी दो क्वेश्चन लगभग आ जाते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड दोस्तों अब की बार यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आने की उम्मीद है, इसलिए इस चैप्टर को आप अच्छे से करके जाइएगा। The D and F block element दो क्वेश्चन यहाँ से दोस्तों, पी ब्लॉक हटा लिया गया है, हटा लिया जा सकता था वैसे बात कर रही थी लेकिन हटाया नहीं गया दोस्तों। द पी ब्लॉक एलिमेंट जो है यहाँ से तीन क्वेश्चन, बायोमोलिक्यूल एक, तो दोस्तों यहाँ से ये क्वेश्चन अभी तक पूछे जाते रहे हैं, ये एवरेज है। बाकी दोस्तों ये जो नीचे वाले हैं ये हटा लिए गए हैं आपके सिलेबस से। अब बात कर लेते हैं दोस्तों NEET 2024 Twice a year होगा या नहीं होगा दोस्तों। तो देखिएगा बातचीत काफ़ी हो रही है, दो तीन साल हो गए हैं इसके ऊपर बातचीत होते हुए कि Twice a year होना चाहिए, क्योंकि जेईई मेन जो है दो दो तीन दिन चार चार बार हो रहा है, तो ये नीट एग्ज़ाम जो है ये क्यों नहीं Twice a year हो सकता दोस्तों। तो इसके ऊपर दोस्तों अभी तक कोई भी फैसला ऐसा नहीं लिया गया है कि Twice a year हो सकता है। स्टूडेंट्स जो है सभी बोल रहे हैं कि Twice a year होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप पूरी साल तैयारी करते हैं और एक दिन मान के चलो आपकी तबीयत ख़राब हो, हो सकता है आप किसी कारणवश लेट हो जाओ या आपके घर में कुछ ऐसी कंडीशन चली हुई हो जिससे आपका माइंड ही रिफ्रेश ना हो, तो दोस्तों वो दिन आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं कर सकता। इसलिए Twice a year होना तो चाहिए, लेकिन अभी तक तो हमें नहीं लग रहा कि ऐसा कुछ एनटीए या फिर जो नीट मिनिस्ट्री है या फिर नीट के जो जो संभालने वाले डायरेक्टर वगैरह हैं उनका किसी को जो है दोस्तों इसको लेकर के इंटरेस्टेड कोई भी नहीं है, ना इसके ऊपर कोई बातचीत अभी फ़िलहाल कर रहा है। बात करूँ दोस्तों तो नीट एग्जाम की टोटल सीट्स एक लाख के पार हो चुकी है। जो लास्ट ईयर दोस्तों इक्यानवे हज़ार थी वो एक लाख पार हो चुकी है। तो सीटें यहाँ पर इंक्रीज ज़रूर देखने को मिली है दोस्तों, और उससे कट ऑफ पर इफेक्ट तो कुछ खास नहीं पड़ेगा, लेकिन दोस्तों जो कंपटीशन बढ़ रहा है उसके कारण आपकी कट ऑफ नहीं बढ़ पाएगी, कट ऑफ वहीं पर रह जाएगी 610 के आसपास। तो दोस्तों अब की बार आपने देखा कट ऑफ भी हाई गई है, तो अपनी तैयारी और अच्छे से मजबूत करिएगा। आपका टारगेट होना चाहिए, मिनिमम टारगेट होना चाहिए 650 प्लस मार्क्स लेके आने ही आने हैं किसी भी कंडीशन में दोस्तों, तभी आप जो है अच्छा कर पाएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.